ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मज़ा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम गए जब आग लगी हो सीने में। तो ये बुखार कौन सी बहुत बड़ी चीज़ है, ये बुखार को भी हम हरा रहे हैं और आप सभी के लिए निरंतर काम कर रहे हैं, आप सभी के लिए निरंतर आपके एग्ज़ाम को बेहतरीन से बेहतरीन बनाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। और उसी कड़ी में जो सबसे इम्पोर्टेंट आप सभी के लिए चीज़ होती है आपका प्रीवियस ईयर Question Paper, आपका पिछले साल का प्रश्न पत्र, उसका सॉल्यूशन हम डिस्कस करने वाले हैं इस लेक्चर में। स्टूडेंट्स इस लेक्चर को बहुत ध्यान से देखेंगे क्योंकि कम से कम 15-20 क्वेश्चंस तो यहीं से आ जाएंगे, बाकी के जो क्वेश्चंस हैं वो कहाँ से आएंगे उसके लिए हम आगे और भी लेक्चर्स बनाने की कोशिश कर रहे हैं। रात के ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है और आप तक पता नहीं कब पहुंचेगा। तो स्टूडेंट्स जब भी पहुंचेगा इस लेक्चर को सभी स्टूडेंट्स को आप लोग शेयर कर देंगे ताकि जितने भी स्टूडेंट्स इस उम्मीद में थे कि Targetsemester हमारा साथ नहीं छोड़ा है तो उनका, उनके उम्मीद पे पानी ना फिरे, Targetsemester की वीडियो उनके पास सही समय पे पहुंच जाए और उनकी भी मदद हो जाए। और सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी के PYQ में दिया गया है, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट क्या होता है। तो वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट हमेशा फिक्स होता है, याद रखिएगा दोस्तों, variable cost per unit fixed होता है, वेरिएबल कॉस्ट नहीं फिक्स होता है। यहाँ पे वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट की बात की गई है, ठीक है, याद रखिएगा। वेरिएबल कॉस्ट तो वेरिएबल होता है, लेकिन जो वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट होता है वो फिक्स्ड होता है, वो स्थिर रहता है। यानी जो परिवर्तनीय लागत, लागत प्रति इकाई होती है वो स्थिर रहती है, लेकिन जो परिवर्तनीय लागत होती है, जो वेरिएबल कॉस्ट होता है, वो वेरी करता रहता है, वो हमेशा चेंज होता रहता है। तो पहले का आंसर ये हो जाएगा रिमेन्स फिक्स्ड। अगला क्वेश्चन है question number second, fix cost per unit increases when, यानी फिक्स कॉस्ट पर यूनिट कब इंक्रीज होता है। तो जो प्रति इकाई स्थिर लागत होती है उसमें वृद्धि तब होती है जब आपका प्रोडक्शन वॉल्यूम डिक्रीज होता है, जब आपके उत्पादन की मात्रा घट जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन है, which of the following item is not included in cost account. तो ये सभी के सभी आइटम्स कॉस्ट अकाउंट में इंक्लूड नहीं होते हैं। For example interest received on bank deposit, dividend paid on share capital, damage payable at law, यानी इसमें से कोई भी चीज़, निम्नलिखित में से कोई भी चीज़ वस्तु लागत खातों में शामिल नहीं होती है, जैसे कि बैंक में जमा किया गया पैसे पर ब्याज प्राप्त हुआ, अंश पूंजी पर लाभांश का भुगतान और कानून पर देय क्षति। ये सभी के सभी क्या होते हैं, ये सभी के सभी अलग प्रकार के एक्सपेंस होते हैं और ये कॉस्ट अकाउंट्स में इंक्लूड नहीं होते हैं। चलिए फोर्थ क्वेश्चन आपसे पूछा गया था पिछले साल, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हेल्प्स इन। तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हेल्प करता है मेकिंग मैनेजरियल डिसीजंस में, यानी जब आप अपने ऑर्गेनाइजेशन के प्रबंधकीय निर्णय ले हो, निर्णय ले रहे होते हैं तो वहाँ पे आपका जो अवसर लागत होता है उसमें आपका वो सहायता करता है। याद रखिएगा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट यानी अवसर लागत प्रबंधकीय निर्णय लेने में सहायता करता है।
अगला question number five, step cost are classified as, तो जो स्टेप कॉस्ट होता है उसको क्लासीफाई किया गया है as a all of this, यानी स्टेप कॉस्ट को हम लोग कन्वर्जन कॉस्ट भी कहते हैं, उसको हम लोग मिक्स कॉस्ट भी कहते हैं, उसको हम लोग प्राइम कॉस्ट भी कहते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे पूछा गया cost accounting is different from financial accounting in rest in respect of. तो इस क्वेश्चन के दो ऑप्शन सही हैं, ध्यान से देखिएगा। कॉस्ट अकाउंटिंग और फाइनेंशियल अकाउंटिंग में दो एस्पेक्ट से डिफरेंस होता है। लागत लेखांकन और वित्तीय लेखांकन में दो एस्पेक्ट से डिफरेंस होता है, दो अंतर होता है। पहला अंतर होता है असर्टेनमेंट ऑफ कॉस्ट में, यानी लागत के निर्धारण में। अगर हम कॉस्ट अकाउंटिंग की बात करें तो कॉस्ट अकाउंटिंग में एक एक एक्टिविटी का, एक एक प्रोसेस का, एक एक जॉब का कॉस्ट असर्टेन किया जाता है। और फाइनेंशियल अकाउंटिंग में पूरे बिजनेस का जो एक्सपेंस होता है, पूरे बिजनेस का जो कॉस्ट होता है उसको असर्टेन किया जाता है। यानी यहाँ पे एंटायर कॉस्ट और एंटायर प्रॉफिट की बात होती है फाइनेंशियल अकाउंटिंग में, और कॉस्ट अकाउंटिंग में individual products, individual services, individual processes के कॉस्ट की बात होती है। दूसरी चीज़, अगर हम रिपोर्टिंग ऑफ कॉस्ट की बात करते हैं तो जो कॉस्ट अकाउंटिंग होता है ये इंटरनल रिपोर्टिंग के लिए बनाया जाता है, इसकी इंटरनल रिपोर्टिंग होती है। और जो आपको फाइनेंशियल अकाउंटिंग होता है वो एक्सटर्नल रिपोर्टिंग के लिए बनाया जाता है। फाइनेंशियल अकाउंटिंग में जितने भी अकाउंट्स होते हैं वो एक्सटर्नल रिपोर्टिंग के लिए बनाए जाते हैं, यानी वो बाह्य अभिलेखन के लिए बनाए जाते हैं। बाकी जो आपका, आपका कॉस्ट अकाउंटिंग है वो इंटरनल रिपोर्टिंग के लिए बनाया जाता है। यानी आपका इसमें दो ऑप्शन सही हो सकता है, कॉस्ट अकाउंटिंग फाइनेंशियल अकाउंटिंग से डिफरेंट है in respect of ascertainment of cost, यानी लागत के निर्धारण में भी डिफरेंट है, और रिपोर्टिंग ऑफ कॉस्ट यानी लागत की रिपोर्टिंग में भी डिफरेंट है। अगला question number seven, while designing a costing system the man the main factor to be consider, यानी एक लागत प्रणाली को डिजाइन करते समय जो सबसे ज़्यादा मुख्य कारक होता है विचार करने वाला, वो कौन सा होता है? तो वो होता है आपका मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, यानी जो आपकी व्यवसायिक स्थिति है। इसमें दो ऑप्शंस मुझे सही लग रहा है, एक तो नेचर ऑफ मटेरियल यूज्ड भी सही लग रहा है, और आपका जो बी है, सॉरी सी जो है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, मतलब आपका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस क्या है उस पर भी डिपेंड करता है कि आपके यहाँ का कॉस्टिंग सिस्टम कैसा होगा। ठीक है, तो नेचर ऑफ मटेरियल यूज भी सही हो सकता है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस भी सही हो सकता है, लेकिन अगर आप मुझसे पर्सनली पूछेंगे कि मतलब मुझे पर्सनली कैसा लग रहा है, तो मुझे पर्सनली लग रहा है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस ज़्यादा मेन फैक्टर होता है, क्योंकि जब आप कॉस्टिंग सिस्टम डिटरमाइन करते हैं, कॉस्टिंग सिस्टम को आप डिज़ाइन करते हैं, तो उस समय आप जब मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम में उस पूरे कॉस्टिंग सिस्टम को इम्प्लीमेंट करते हैं तो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस को ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंसीडर किया जाता है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में अलग-अलग एक्टिविटीज़ होती हैं, सबका अलग-अलग कॉस्टिंग होता है। ठीक है, इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस ही सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कॉस्टिंग सिस्टम को डिज़ाइन करते समय।
चलिए अगला है क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट में पूछा गया the method use for calculation of cost per unit of output is known as. तो इसका आंसर तो यूनिट कॉस्टिंग होना चाहिए या फिर आउटपुट कॉस्टिंग होना चाहिए, जो कि दिया नहीं है टेक्निकली। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? इसका ऑप्शन होगा डी, ऑल ऑफ these. मतलब अब क्यों डी, डी इसका ऑप्शन होगा? क्योंकि पूछा गया कि कौन सा ऐसा मेथड है जो यूज़ किया जाता है cost per unit of output को कैलकुलेट करने के लिए। तो cost per unit of output को कैलकुलेट करने के लिए कॉस्टिंग सिस्टम्स भी हैं, कॉस्टिंग के प्रोसीजर्स भी हैं और कॉस्टिंग के मेथड्स भी हैं। लेकिन यहाँ पे मेथड्स की बात की गई है तो कॉस्टिंग मेथड कुछ बच्चे कहेंगे ज़्यादा सही है, तो कॉस्टिंग मेथड भी सही हो सकता है इंडिविजुअली, लेकिन ज़्यादा सही मुझे लग रहा है cost, costing system, costing procedure, costing method, ये तीनों की बात कर रहा है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे इंडिविजुअली अगर आंसर देना होता है एग्जामिनर को तो वो यूनिट या फिर आउटपुट कॉस्टिंग देता, यहाँ पे ये तीन ऑप्शंस वो नहीं देता। अगर ये तीन ऑप्शंस दिए गए हैं तो टेक्निकली इसका मतलब यही है कि इसका आंसर जो होगा वो ऑल ऑफ these होगा, ठीक है। वैसे इसमें अप्रोप्रिएट आंसर दिया ही नहीं है, मैंने आपको पहले बता दिया। हिंदी में उत्पादन की प्रति इकाई लागत की गणना के लिए उपयोग की जाने वाली विधियों को किस रूप में जाना जाता है? तो उनको हम लोग लागत प्रणाली के रूप में भी जानते हैं, लागत प्रक्रिया के रूप में भी जानते हैं और लागत विधियों के रूप में भी जानते हैं। तो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल ऑफ this. अगला question number nine, the main purpose of cost accounting is, यानी cost Accounting का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो cost Accounting का जो मेन पर्पज होता है is to provide data for management for decision making, यानी जो प्रबंधन है उसको डेटा प्रदान करना ताकि प्रबंधन निर्णय ले सके, डिसीजंस ले सके। क्वेश्चन नंबर टेन में पूछा गया कॉस्ट रिफर्स टू, तो कॉस्ट का मतलब होता है the value of the sacrifice made to get some goods और सर्विसेज, यानी लागत संदर्भित करता है कुछ वस्तुओं और सेवाओं को प्राप्त करने के लिए किए गए त्याग व त्याग का मूल्य। मतलब आपने किसी वस्तु या सेवा को प्राप्त करने के लिए जो मूल्य खोया है, जो प्राइस आपने सेक्रीफाइस किया है, उसी को कॉस्ट कहते हैं। इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। इलेवन में पूछा गया material control does not cover the following stage. Material control यानी सामग्री नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन सा चरण शामिल नहीं है? तो मटेरियल कंट्रोल में प्रोडक्शन शामिल नहीं होता है, उत्पादन शामिल नहीं होता है, बाकी ये तीनों शामिल होते हैं, purchase of material, storing of material, issue of material यानी सामग्रियों का क्रय, सामग्रियों का भंडारण, सामग्रियों का निगमन, ये सभी के सभी अलग-अलग चरण होते हैं सामग्री नियंत्रण में, लेकिन प्रोडक्शन सामग्री नियंत्रण का चरण नहीं होता, स्टेज नहीं होता है। अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसमें पूछा गया आपसे ट्वेल्व में which of this is not a material control technique, इसमें से कौन सा मटेरियल कंट्रोल टेक्निक नहीं है? तो मटेरियल कंट्रोल टेक्निक सी वाला नहीं है, मेंटेनिंग स्टोर लेजर, ये मटेरियल कंट्रोल टेक्निक नहीं है, ये मटेरियल कंट्रोल में किया जाने वाला एक काम है, ठीक है।
अगर हिंदी में बात करें तो इनमें से कौन सी सामग्री नियंत्रण तकनीक नहीं है? तो इनमें से स्टोर बही खाता बनाए रखना ये सामग्री नियंत्रण तकनीक नहीं है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। The type of inventory method that comprises more number of accounting transaction is known as, यानी कौन सा ऐसा अकाउंटिंग कॉस्ट अकाउंटिंग मेथड है, इन्वेंट्री मेथड है जिसमें बहुत सारे अकाउंटिंग ट्रांजैक्शंस होते हैं, सबसे ज़्यादा अकाउंटिंग ट्रांजैक्शंस होते हैं। याद रखिएगा, एक ऐसी रहतिया पद्धति जिसमें अधिक संख्या में लेखांकन लेन देन शामिल होते हैं उसे हम परपेचुअल इन्वेंट्री सिस्टम कहते हैं, उसे हम सतत रहतिया प्रणाली कहते हैं। याद रखिएगा, एक ऐसी रहतिया पद्धति जिसमें बहुत अधिक लेखांक लेखांकन लेन देन शामिल होते हैं उसे हम कहते हैं परपेचुअल इन्वेंट्री सिस्टम, यानी सतत रहतिया प्रणाली। चलिए आगे बात करते हैं फोर्टीन की। Just in time aimed at, यानी जो just in time manufacturing system होता है इसका मेन एम क्या है? तो इसका मेन एम है जीरो इन्वेंट्री को मेंटेन करना, क्योंकि इसका नाम ही है जस्ट इन टाइम, मतलब आपने जैसे ही ऑर्डर दिया तुरंत आपका प्रोडक्ट बन के आपके हाथ में मिल जाए, इसी को हम कहते हैं just in time manufacturing system. और just in time manufacturing system का सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव यही होता है कि हमारे पास कोई इन्वेंट्री ना हो, ठीक है, और जो भी हम बनाएं वो तुरंत बेच दें, उसको हम स्टोर ना करें, क्योंकि इन्वेंट्री को स्टोर करने में कैरिंग कॉस्ट लगता है, उसको सुरक्षित रखने में जो कॉस्ट लगता है उसे हम कैरिंग कॉस्ट कहते हैं, और वो हर कंपनी बेयर नहीं कर सकती है, उसमें बहुत ज़्यादा खर्चा आ जाता है और वो बिना मतलब का होता है। अगला question fifteen, material control aims at achieving. तो मटेरियल कंट्रोल का मेन मकसद क्या होता है? तो मटेरियल कंट्रोल का मेन मकसद होता है मटेरियल का मैनेजमेंट करना, सामग्री का प्रबंधन करना। याद रखिएगा, सामग्री नियंत्रण का मुख्य उद्देश्य होता है सामग्री का प्रबंधन करना, मटेरियल का मैनेजमेंट करना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, fluctuation in prices are averaged out under which method. तो जो प्राइजेज में फ्लक्चुएशन होते हैं वो एवरेज आउट होते हैं वेटेड एवरेज मेथड में। भारतीय औसत, औसत पद्धति में जो कीमतों में परिवर्तन होता है उसको औसत कर दिया जाता है। याद रखिएगा, जो कीमतों में परिवर्तन होता है उसको औसत किया जाता है भारित, सॉरी, भारित औसत पद्धति में, यानी वेटेड एवरेज मेथड में जो प्राइस में फ्लक्चुएशंस होते हैं उसको एवरेज आउट किया जाता है। अगला question number seventeen, which type of material is classified as A type in ABC analysis. तो आपको मैंने बताया था एबीसी एनालिसिस एक कॉस्टिंग टेक्निक है जिसके माध्यम से हम कॉस्ट, कॉस्ट को डिटरमाइन करते हैं, और एबीसी एनालिसिस में ऐसे आइटम्स आते हैं जो हाई प्राइस के होते हैं लेकिन क्वांटिटी जिनकी कम होती है, यानी एबीसी विश्लेषण में जो ए प्रकार की, ए प्रकार की सामग्री होती है उसमें ऐसी सामग्री आती है जिनका कीमत उच्च होता है लेकिन मात्रा उनकी कम होती है। तो उच्च कीमत कम मात्रा वाले जो आपके मटेरियल्स होते हैं वो ए बी सी एनालिसिस के ए में आते हैं, ए टाइप में आते हैं। अगला question number 18, purchase requisition is a dash of material. तो परचेज रिक्विजिशन का मतलब क्या होता है? तो परचेज रिक्विजिशन का मतलब होता है सप्लाई ऑफ मटेरियल, यानी क्रय मांग सामग्री की आपूर्ति को क्रय मांग कहते हैं, परचेज रिक्विजिशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 में पूछा गया, first in first out method of weighing material usage is suitable at times of, यानी जो आपका फीफो मेथड है वो कब सुटेबल होता है। हिंदी में जो आपका फीफो विधि है वो कब उपयुक्त होता है? तो फीफो विधि तब उपयुक्त होता है जब आपके प्राइजेस फॉल कर रहे होते हैं, जब आपके प्राइजेस गिर रहे होते हैं। तो आपके क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर बी हो जाएगा, that is falling prices. Question number 20 है, economic order quantity is that quantity at which cost of holding and carrying cost inventory is, यानी ई ओ क्यू। याद रखिएगा इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी को शॉर्ट में ई ओ क्यू कहते हैं। E for economic, O for order, Q for quantity. Economic order quantity का मतलब एक ऐसी क्वांटिटी से है जिस क्वांटिटी पे, जिस क्वांटिटी पे आपका जो कैरिंग कॉस्ट है और आपका जो होल्डिंग कॉस्ट है वो मिनिमम है और वो इक्वल है। यानी इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी एक ऐसी क्वांटिटी होती है जिस पे आपका होल्डिंग और कैरिंग इन्वेंट्री कॉस्ट मिनिमल हो, मिनिमम होता है और इक्वल होता है। अब यहाँ पे यूनिवर्सिटी दो दो ऑप्शंस को सही दी है, बी भी सेम ऑप्शन है और डी भी सेम ऑप्शन है, दोनों के दोनों ऑप्शन सही हैं। आप बी या डी में से किसी भी भी टिक करेंगे तो आपका आंसर सही माना जाएगा। चलिए, आर्थिक आदेश मात्रा वह मात्रा है जिस पर माल रखने एवं ले जाने की लागत होती है। तो आर्थिक आदेश मात्रा वह मात्रा है जिस पर माल रखने एवं ले जाने की लागत कैसी होती है? तो लागत न्यूनतम होती है और समान होती है, मिनिमम होती है और इक्वल होती है। क्वेश्चन नंबर 21 में पूछा गया आइडल टाइम क्या होता है, निष्क्रिय समय क्या होता है। तो आइडल टाइम ऐसा टाइम होता है, निष्क्रिय समय ऐसा समय होता है व्हेन, ऑप्शंस आपके सामने है, time spend by workers in factory, यानी जब कारखाने में श्रमिकों द्वारा समय बिताया गया होता है। Time spend by workers in office, यानी कर्मचारियों द्वारा कार्यालय में जो समय बिताया गया है। या फिर time spend by workers off their work, यानी श्रमिकों द्वारा अपने काम से बाहर बिताया गया समय। या फिर time spend by workers on their job, यानी श्रमिकों द्वारा अपने कार्यों पर बिताया गया समय। तो आइडल टाइम मतलब ऐसा टाइम जिसमें, जिस समय आपके वर्कर्स निष्क्रिय थे, जो काम नहीं कर रहे थे, एक्टिव नहीं थे। एक्टिव इन द सेंस ये कि वो वर्कर्स अपने जॉब पे नहीं थे, वो अपने जॉब्स के बाहर थे, कहीं कुछ और कर रहे थे। तो उसका ऑप्शन हो जाएगा C, that is time spend by workers off their work. अगर श्रमिक अपने काम से बाहर कोई समय बिताते हैं, काम के अलावा किसी और काम को करने में, किसी और चीज़ को करने में समय बिताते हैं, तो उसे हम आइडल टाइम कहते हैं। यानी idle time means time spend by workers off their work, यानी अपने काम को छोड़ के अपने काम से बाहर जो श्रमिक समय बिताते हैं उसी को हम आइडल टाइम कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर 22 में पूछा गया ओवरहेड रेफर्स टू, तो ओवरहेड का मतलब होता है ऑल इनडायरेक्ट कॉस्ट, सभी के सभी जो अप्रत्यक्ष लागत होते हैं उसे हम अपरिव्यय कहते हैं। याद रखिएगा, जो सभी के सभी आपके इनडायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं, अप्रत्यक्ष लागत होते हैं, उसी को हम अपरिव्यय कहते हैं। अगला है machine breakdown is dash idle rate. तो जो मशीन ब्रेकडाउन होता है वो कैसा आइडल रेट होता है? तो आपका जो मशीन ब्रेकडाउन होता है it is abnormal idle rate. याद रखिएगा, मतलब मशीन खराब हो जाता है, खराब होने की जो दर है वो एक एबनॉर्मल आइडल रेट है, वो एक असामान्य निष्क्रिय दर है। मतलब मशीन खराब होगा कि नहीं खराब होगा ये तो हम जानते नहीं है ना, ये तो एबनॉर्मल कंडीशन है। तो मशीन ब्रेकडाउन जो है वो एक एबनॉर्मल आइडल रेट होता है, हिंदी में वो एक असामान्य निष्क्रिय दर होता है। अगला क्वेश्चन नंबर 24, which of the following cost is treated as indirect cost. इसमें से कौन से कॉस्ट को हम इनडायरेक्ट कॉस्ट कहते हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, idle time, over time premium, fringe benefit या ऑल ऑफ the above. मतलब निम्नलिखित में से किस लागत को अप्रत्यक्ष श्रम के रूप में जाना जाता है? तो जो आपके इनडायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं ये सभी के सभी होते हैं, ये सभी के सभी आपके इनडायरेक्ट एक्सपेंस के रूप में जाने जाते हैं। याद रखिएगा दोस्तों, आइडल टाइम यानी निष्क्रिय समय, ओवर टाइम प्रीमियम यानी अधिक समय प्रीमियम और फ्रिंज बेनिफिट यानी अनुसंगी लाभ, ये सभी के सभी इनडायरेक्ट लेबर कॉस्ट में आते हैं, यानी ये सभी के सभी अप्रत्यक्ष श्रम के रूप में जाने जाते हैं। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की। Over time is, over time का मतलब क्या है? ओवर टाइम का मतलब होता है actual time spended is more than the normal time, यानी जो समय वर्कर्स अपने काम पे नॉर्मली लगाते हैं अगर वो उससे ज़्यादा समय लगा रहे हैं तो उसे हम ओवर टाइम कहते हैं। शॉर्ट में इसे ओटी कहा जाता है। ओटी यानी ओवर टाइम। ओवर टाइम मतलब अगर वर्कर अपने एक्चुअल वर्किंग आवर से ज़्यादा काम कर रहा है, अपने नॉर्मल वर्किंग आवर से ज़्यादा काम कर रहा है तो उसे हम ओवर टाइम कहते हैं। यानी अधिक समय का मतलब होता है वास्तविक घंटे सामान्य घंटे से अधिक होने पर, जब आप उतना काम कर रहे हैं जित-, जितना आप सामान्य तौर पे काम नहीं करते हैं उससे ज़्यादा अगर आप काम कर रहे हैं तो उसे हम ओवर टाइम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है charging out output with overhead at reasonable rate is called. मतलब अपरिव्यय के साथ उत्पादन को उचित कर, उचित दर पर प्रभावित करना, प्रभारित करना क्या कहलाता है? ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िएगा। Charging output with overhead at reasonable rate, यानी रीजनेबल रेट पे आप आउटपुट को चार्ज कर रहे हैं ओवरहेड के साथ, तो उसको हम क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा दोस्तों, इसको हम कहते हैं अपोर्शनमेंट। अपोर्शनमेंट मतलब होता है charging output with overhead at reasonable rate, यानी विभाजन का मतलब होता है अपरिव्यय के साथ उत्पादन को उचित दर पर प्रभारित करना। चलिए 27 की बात करते हैं। Dash time causes extra, extra labour cost. तो जो आपका आइडल टाइम होता है और जो आपका ओवर टाइम होता है, ये दोनों के दोनों की वजह से एक्स्ट्रा लेबर कॉस्ट होता है। तो मेरे हिसाब से तो ये ऑप्शन ज़्यादा बी वाला सही होगा। आइडल टाइम मतलब निष्क्रिय समय, जब वर्कर काम पे तो है लेकिन वो काम नहीं कर रहा है, वो कुछ और कर रहा है, तो उसकी वजह से जो लेबर की कॉस्ट होती है वो बढ़ जाती है। लेकिन लेबर की कॉस्ट ओवर टाइम की वजह से भी तो बढ़ती है, तो ओवर टाइम भी हो सकता है और इसका आइडल टाइम भी हो सकता है, यानी अधिक समय भी हो सकता है और निष्क्रिय समय भी हो सकता है। इन दोनों समयों की वजह से जो आपका लेबर कॉस्ट होता है वो ज़्यादा हो जाता है, आपका जो श्रम लागत हो जाता है वो अतिरिक्त हो जाता है। अगला क्वेश्चन नंबर 28, इसमें आपसे पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा। 27 हो गया, 28 की बात करते हैं। Allotment of whole time item of cost to a cost centre और कॉस्ट यूनिट is known as, यानी एक लागत केंद्र या लागत इकाई को लागत की पूरी वस्तु को आवंटन के रूप में किया जाना क्या कहलाता है। तो अगर आप अलॉटमेंट करते हैं सारे आइटम्स का कॉस्ट सेंटर को या कॉस्ट यूनिट को, तो इसको कहा जाता है कॉस्ट एलोकेशन। याद रखिएगा, अगर आप अगर आप अपने कॉस्ट को अलग-अलग सेंटर्स में अलॉट करते हैं तो इसे हम कॉस्ट एलोकेशन कहते हैं, उसे हम लागत आवंटन कहते हैं। यानी एक लागत केंद्र या लागत इकाई को लागत की पूरी वस्तु के को आवंटन के रूप में दिया जाना लागत आवंटन कहलाता है, कॉस्ट एलोकेशन कहलाता है। अगला question number 29, which of the following method of wage payment is most suitable where quality and accuracy of work is primary importance. तो इसका आंसर हो जाएगा टाइम रेट सिस्टम। हिंदी में मजदूरी भुगतान के निम्नलिखित में से कौन सी विधि सबसे उपयुक्त है जहां कार्य की गुणवत्ता एवं सटीकता प्राथमिक महत्व होती है? तो उसको हम कहते हैं समय दर प्रणाली, टाइम रेट सिस्टम। अगला question number 30, the process of distribution of overheads allotted to a particular department और cost centre over the units produced is called, यानी उत्पादित इकाइयों पर किसी विशेष विभाग या लागत केंद्र को आवंटित अपरिव्यय के वितरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इसको भी, ये जो प्रोसेस होता है इस प्रोसेस को भी हम एब्जॉर्प्शन के रूप में जानते हैं, यानी अवशोषण के रूप में जानते हैं। ध्यान से पढ़िएगा, the process of distribution of overheads, यानी यहाँ पे ओवरहेड्स का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। एक मिनट, यहाँ पे किसका डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है? यहाँ पे ओवरहेड्स का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ हो रहा है। और जो ओवरहेड्स एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट को अलॉट किए गए थे उनको अब हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं या फिर उनको हम अलग-अलग कॉस्ट सेंटर में डिवाइड कर रहे हैं, तो उसे हम कहते हैं अब्जॉर्प्शन, उसे हम कहते हैं अवशोषण।
चलिए अगला question thirty one, under the Häsle wage plan a worker is paid, यानी हैसले वेज प्लान में वर्कर का पेमेंट कैसे होता है? तो नॉर्मल वेज प्लस बोनस, यानी सामान्य वेतन एवं बोनस के, के साथ उसका पेमेंट किया जाता है। हैसले मजदूरी योजना के अंतर्गत एक कर्मचारी को जो भुगतान किया जाता है वो सामान्य वेतन के साथ बोनस के साथ किया जाता है। अगला question number thirty two, an overhead absorption rate is use to, यानी जो अपरिव्यय अवशोषण दर होता है उसका उपयोग किस लिए किया जाता है? तो आपका जो ओवरहेड एब्जॉर्प्शन रेट होता है, अपरिव्यय अवशोषण दर होता है, उसका प्रयोग किया जाता है किस चीज़ के लिए? तो उसका प्रयोग किया जाता है चार्ज ओवरहेड टू प्रोडक्ट्स, यानी वो जो प्रोडक्ट्स होते हैं, जो आपके अलग अलग प्रकार के उत्पाद होते हैं, उस पर अगर आपको अपरिव्यय ज्ञात करना है, चार्ज करना है, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं। याद रखिएगा, उत्पादों के लिए अपरिव्यय प्रभारित करने के लिए जो ओवरहेड एब्जॉर्प्शन रेट है उसको यूज़ किया जाता है। चलिए थर्टी थ्री की बात करते हैं, under Gantt task and bonus plan no bonus is payable to a worker if his efficiency is less than, यानी गैंट के कार्य एवं बोनस योजना के अंतर्गत किसी कर्मचारी को उसकी दक्षता से कम होने पर कोई बोनस नहीं दिया जाएगा। तो अगर कोई भी कर्मचारी की जो एफिशिएंसी है वो हंड्रेड परसेंट से कम होगी, वो सौ प्रतिशत से कम होगी, तो उस कर्मचारी को पेमेंट नहीं दिया जाएगा according to Gantt task and bonus plan, यानी कैंट के कार्य एवं बोनस योजना के अंतर्गत। चलिए आगे बात करते हैं थर्टी फोर की, the reciprocal apportionment and can be done using, यानी जो पारस्परिक विभाजन का उपयोग है करके किया जा सकता है। तो जो रेसिप्रोकल अपोर्शनमेंट, अपोर्शनमेंट है वो किसके द्वारा किया जा सकता है? तो वो दो तरीकों से किया जा सकता है, by repeated distribution method and by simultaneous equation method. तो ये दोनों के दोनों मेथड्स होते हैं रेसिप्रोकल अपोर्शनमेंट करने की, पारस्परिक विभाजन का उपयोग करने की। चलिए थर्टी फाइव है, लेबर टर्नओवर का मतलब क्या होता है? तो लेबर टर्नओवर का मतलब होता है rate of change in composition of labour force during a specific period, यानी एक निर्दिष्ट अवधि के दौरान श्रम शक्ति की संरचना में परिवर्तन की दर को ही हम लेबर टर्नओवर कहते हैं, उसको हम श्रम आवर्त कहते हैं। अगला question number thirty six, declaration on a machine is apportioned on the basis of, यानी मशीन पर मूल्यह्रास डैश के आधार पर विभाजित किया जाता है। तो जो डिप्रिसिएशन चार्ज होता है मशीन पे वो अपोर्शन किया जाता है किसके बेसिस पे? तो वो अपोर्शन किया जाता है दोस्तों मशीन कॉस्ट के बेसिस पे, मशीन की लागत के बेसिस पे। याद रखिएगा, जो डिप्रिसिएशन मशीन पे चार्ज किया जाता है वो अपोर्शन किया जाता है on the basis of machine cost, यानी मशीन की लागत के आधार पे। अगला question number thirty seven, cost associated with the labour turnover can be categorise into, यानी श्रम आवर्त से संबंधित लागतों को इसमें वर्गीकृत वर्गीकृत किया जाता है। तो जो भी कॉस्ट एसोसिएटेड होते हैं लेबर के टर्नओवर से रिलेटेड, उनको क्लासीफाई किया जाता है अंडर बोथ ऑफ द एबव, उनको हम प्रिवेंटिव कॉस्ट भी कहते हैं, उनको हम लोग रिप्लेसमेंट कॉस्ट भी कहते हैं, उसे हम केवल निवारक लागत भी कहते हैं, उसे हम लोग केवल प्रतिस्थापन लागत भी कहते हैं। तो जो कॉस्ट लेबर टर्नओवर से एसोसिएटेड होता है, जो लागत आपके श्रम आवर्त से संबंधित होता है, उस लागत को हम केवल निवारक लागत या केवल प्रतिस्थापन की लागत के नाम से जानते हैं, प्रिवेंटिव कॉस्ट और रिप्लेसमेंट कॉस्ट के नाम से जानते हैं। चलिए अगला question number thirty eight, machine hour rate, machine hour rate takes into account, यानी जो आपका मशीन आवर रेट होता है वो किस चीज़ को कंसीडर करता है। तो आपका जो मशीन आवर रेट होता है वो टाइम फैक्ट को, वो समय तथ्य को कंसीडर करता है। याद रखिएगा हिंदी में मशीन घंटे की दर किस चीज़ का ध्यान रखती है, तो जो मशीन घंटे की दर होती है वो समय तथ्य का ज्ञान रखती है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए थर्टी नाइन की बात करते हैं। Labour turnover is measured by, यानी जो श्रम आवर्त है उसको कैसे मापते हैं। तो जो लेबर टर्नओवर होता है उसको मेजर करने के लिए क्या करना पड़ता है दोस्तों, तो उसको मेजर करने के लिए जो नंबर ऑफ ज्वाइनिंग वर्कर्स हैं उसको number in the beginning of the period से डिवाइड करना पड़ता है। मतलब अभी जो वर्कर्स ज्वाइन कर रहे हैं डिवाइडेड बाय बिगिनिंग में कितने वर्कर्स थे उसको हम लेबर टर्नओवर कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। क्या होगा, नंबर ऑफ वर्कर्स ज्वाइनिंग, यानी कितने श्रमिक की संख्या, कितने श्रमिक शामिल हो रहे हैं डिवाइडेड बाय अवधि के प्रारंभ में संख्या कितनी थी श्रमिकों की, तो इसके माध्यम से हम लेबर टर्नओवर निकाल लेते हैं। अगला question forty, the method of apportionment suitable for allocating rent of building between cost centre, यानी लागत केंद्रों के मध्य भवन का किराया आवंटित करने के लिए उपयुक्त विभाजन की विधि कौन सी है। तो इस केस में उपयुक्त विभाजन की जो विधि है वो है मशीन सॉरी फ्लोर एरिया, यानी फर्श क्षेत्र। जो फ्लोर एरिया होता है, this is the method for apportionment of suitable apportionment apportionment suitable for allocating rent of building and cost centre. उसका ऑप्शन डी हो जाएगा फ्लोर एरिया, यानी फर्श क्षेत्र लागत केंद्रों के मध्य भवन का किराया आवंटित करने के लिए उपयुक्त विभाजन माना जाता है। चलिए दोस्तों, तो ये थे आपके 40 क्वेश्चन जो आपसे 2022-23 के पेपर में पूछे गए थे। और भी क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, आप लोग निश्चिंत रहिए। बस आपसे छोटी सी दरख्वास्त ये है कि आप सभी लोग इस लाइव सेशन को शेयर जरूर करेंगे हर बच्चे तक, ताकि ये जो लाइव, ये लाइव सेशन नहीं, ये जो आपका रिकॉर्डेड लेक्चर है इसको आप सभी लोग हर बच्चे तक शेयर करेंगे, ताकि सारे के सारे बच्चे के पास ये लेक्चर पहुंच पाए और सारे के सारे बच्चों को एहसास रहे कि Targetsemester उनके साथ है।